तो hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो के अंदर फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूं कि Samsung के फ़ोन में आप जो है किसी भी ऐप्स पर लॉक किस तरह से लगा सकते हो। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करना नहीं बताऊंगा। Samsung की कंपनी ने यहाँ पर दोस्तों फ़ोन की सेटिंग में है जो ये फीचर दे करके रखा है, जो कि आपको जो है अभी तक नहीं पता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर मोबाइल से रिलेटेड मैं आपको लिए वीडियो लेकर के लाते रहता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है और सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आपके सामने शो कर देंगे लॉक स्क्रीन का। तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको खोज लेना है मास्क एंड लॉक स्क्रीन का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर नहीं मिला लॉक एंड मास्क स्क्रीन, तो यहाँ पर आपको बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद आपको एक फीचर और यहाँ पर दे करके रखा है एडवांस फीचर्स का, ठीक है। तो आप जो है यहाँ पर एडवांस फीचर वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप नीचे आना है। तो नीचे देखिए यहाँ पर लॉक एंड मास्क ऐप्स वाले ऑप्शन का आप ऑप्शन जो यहाँ से आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आपको बेसिकली इसे जो ऑफ है इसको जो है यहाँ से क्लिक करके इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स आपके आप आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है किस तरह का लॉक लगाना चाहते हो, पैटर्न का, पिन का या तो पासवर्ड का। मैं यहाँ पर पिन को सिलेक्ट करता हूँ और फ्रेंड्स यहाँ पर पिन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। फिर से आपको दोबारा पिन देना होगा, इसका ओके करता हूँ। ओके करने के बाद आपके सामने दोस्तों यहाँ पर जो है ये इनेबल हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड नंबर पर देखिए लॉक ऐप्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो बीच में है लॉक्स ऐप्स वाले ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर इस तरह से पॉपअप विंडो ओपन होगा और ऊपर में देखिए कोना में एक जो है ऐड का ऑप्शन आता है। आपको फ्रेंड्स ऐड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। आपके फ़ोन का जितना सारा एप्लीकेशन है वो सारे एप्लीकेशन यहाँ से आपको शो कर देंगे। आप जिस जिस आप जिस जिस जो है फ्रेंड्स ऐप्स पर लॉक लगाना चाहते हो उसको यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर यूट्यूब का ऑप्शन है, यानी कि वो यूट्यूब का एप्लीकेशन है, तो मैं इस पर टिक मार्क कर देता हूँ, ठीक है। तो यानी कि इस पर जो है लॉक लग चुका है। इसके बाद ऊपर में जो डन का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये जो है एप्लीकेशन यहाँ से लॉक हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैं होम पेज में आता हूँ और यहाँ पर देखिए यूट्यूब का ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन पर दोस्तों यहाँ पर देखिए ताले का सिंबल लग चुका है। जैसे मैं यूट्यूब को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए पासवर्ड मांगा जाता है, ठीक है। तो मैं जो पासवर्ड वहाँ पर सिलेक्ट किया था और जो पासवर्ड दिया था उसी को यहाँ पर टाइप करूँगा और मेरा जो है यूट्यूब यहाँ से ओपन हो जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने Samsung के फ़ोन में विदाउट किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए हुए ऐप्स पर जो है लॉक लगा करके रख सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।